देश की सियासत से घरीब की समस्याव तक, संसती गूंज से पंचायत की सभाव तक, हम करेंगे हर छोटी बड़ी खबर से रुबरू, क्यूंकि हम हैं इंडिया पोस्ट न्यूज जज़बा सच दिखाने का लहरपूर कोत्वालिक शेतर के ग्राम रौसी पूर रंगवा में 33,000 बिजली की लाइन की चपेट में आये क्यूबग राक्त जानकारे के तुसार, कॉत्वालिक शेट्र के ग्राम रौसी पुरंगवा में निवासी घंशाम पुत्रकाशी राम्यादाओँ ने उफजलादिकारी लहरपूर, कॉत्वाली प्रिभारी लहरपूर उखंट आदिकारे को पत्र प्रातना पत्र देकर यह बताया है कि उसके घर के सामने 33,000 की बिजली की लाइन निकले हुए जिसके तार बहुत नीचे है जो बिजली विभाग के जई उची नहीं करवा रहा है जिसकी चपेट में आने से उसका भाई घेवन कुमार आज गंभी रूप से घाय हो गया है जिसे जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और वह बाल बाल बच किया पीडिक में यह भी आरोप लगा है कि जब तार उचे करवाने वा खंबा हटवाने को लेकर यहां की ठेकेदारों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि दो लाक रुपेदों तम हम खंबा हट आए इस बावत पीडिक ने कई प्रातना पत्र बिजले विभाग से लेकर उच अ आत्मात्या करने की कोशिस भी की थी मौकी पर पहुंची पुलिस ने पीडित को समझवा भुजा कर वहां से बेज दिया था पीडित ने बदाय कि उबजला धिकारी ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही समस्या का निस्तारन किया जाएगा हमारे पास उसके प्रूफ है यह प्रूफ है वो हम दे चुके है और हमारा मगा पहले का बना समार भाह दमेश्रान तो अभी फन्हाब यह जाएव गश्रम साब को टिया अब् lo Patreon कर रहे थे हम इसको Strips कर हो एक हम डोपलाराम सिलच टूद अब 딱